नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। आज आपके समक्ष मैं Hemlata Tiwari एक छोटा सा अनुच्छेद लेकर आई हूँ। इस अनुच्छेद में आप लोग व्याकरण के सभी भागों को देखेंगे कि हम इस अनुच्छेद यानी गद्य में ही हम व्याकरण कैसे ढूंढते हैं, कैसे बच्चों को व्याकरण का भाग इसमें से बताते हैं, यानी व्याकरण के सभी भागों को इसमें से हम देखेंगे। तो पहले अनुच्छेद को पढ़ते हैं। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। भगवत भजन से जो समय बचता, वह घोड़े को अर्पण हो जाता। वह घोड़ा बड़ा सुंदर और बलवान था। इसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में न था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते, अपने हाथ से खरहरा करते, खुद दाना खिलाते और देखते, देख देख कर प्रसन्न होते। उन्होंने रुपया, माल, असबाब, जमीन आदि अपना सब कुछ छोड़ दिया था। यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी। अब गांव से बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते थे, रहते और भगवान का भजन करते थे। मैं सुल्तान के बिना रह नहीं सकूंगा। उन्हें ऐसी भ्रांति सी हो गई थी। वे उसकी चाल पर लट्टू थे। कहते, ऐसा चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। जब तक संध्या समय सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर ना लगा लेते, उन्हें चैन न आता। खड़क सिंह उस इलाके का प्रसिद्ध डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। होते होते सुल्तान की कीर्ति उसके कानों तक पहुंची। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। वह एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुंचा और नमस्कार करके बैठ गया। बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह क्या हाल है? यहीं तक हम इसको लेते हैं, ठीक है। अब आगे हम इसमें से देखिए, माँ और बेटे और किसान को, नहीं माँ को अपने बेटे और किसान को अपने, जैसे माँ अपने बच्चे को प्यार करती वैसे किसान अपने खेतों को। तो जो आनंद आता, सबसे पहले देखिए इसमें ये है के बाद ये अल्प विराम है। ये क्या है इसमें? ये जो है ये अल्प विराम है।
ये अल्प विराम कहते हैं, यानी थोड़ा सा रुक गए। वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। तो ये जो है आपका, ये है इसमें, ये है पूरा पूर्ण विराम। तो हमने दो विराम चिन्ह देख लिए इसमें। अब इसमें है भगवत भजन से जो समय बचता है वह घोड़े को अर्पण। वह घोड़ा बहुत बड़ा सुंदर और बलवान था। तो घोड़ा इसमें क्या है? ये ये संज्ञा है। घोड़ा क्या है? ये संज्ञा है। और बड़ा सुंदर और बलवान था, ये उसी क्या है? विशेषता है, यानी ये विशेषण है। क्योंकि एक ही समय मतलब वाक्य में आपने देखा वह घोड़ा, घोड़ा क्या है हमारी संज्ञा, जो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं, तो घोड़ा हो गया। और जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताए वो क्या होता है हमारा विशेषण। इसके घोड़े का घो, इसके जोड़ का घोड़ा, यानी इसके जो इसके आया है ये क्या है हमारा इसके जोड़, यानी सुल्तान के लिए क्या है, तो ये क्या है हमारा सर्वनाम। देखिए एक ही अनुच्छेद में सारी चीजें आपको मिल जाएँगी। सारे इसमें इसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में ना था बाबा भारती से। अब ये देखिए, जब हम किसी को ये जो कॉमा लगे हुए हैं इसे क्या बोलते हैं, अवतरण चिन्ह, यानी जिसके लिए पर्टिकुलर हम लोग बोलते हैं, किसी के द्वारा कहा जाता है वो होता है। बाबा भारती उसे क्या कहते थे, सुल्तान। तो ये अवतरण चिन्ह बोलते हैं इसको, ठीक है। ये है अवतरण या उद्धरण, ठीक है, अवतरण चिन्ह। अब देखिए इसके बाद अपने हाथ से खरारा, फिर यहाँ पे भी अल्प विराम, ये अल्प विराम है, पहले हम लोग कई बार यूज किए हैं। खुद दाना खिलाते देख, अब ये जो देख देख कर इसके बीच में जो ये चिन्ह बना है ये है योजक चिन्ह। कौन सा चिन्ह है ये? योजक। जब दो के बीच में आएगा ये योजक, इसका मतलब देख और देखकर। उन्होंने रुपया माल अस, ये देखिए जब हम बहुत सारी चीजें होती हैं, रुपया माल असबाब जमीन, ये सब अल्प विराम है, अपना सब कुछ, ये भी देखिए यहाँ पे योजक चिन्ह है। यहाँ तक कि उन्होंने फिर ये अल्प विराम है। नगर के जीवन से भी घृणा थी। अब गाँव से बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते थे, भगवान का भजन करते थे। अब देखिए, अब गाँव से बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते और भगवान का भजन करते, ये मिश्रित वाक्य है। ये जब हम एक ही वाक्य दो वाक्य कहते हैं, ये मिश्रित वाक्य संयुक्त वाक्य में आएगा, ठीक है। वे उसकी चाल पर लट्टू थे, कहते ऐसा लगता जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो तो इसमें मोर घटा को देखकर नाच रहा हो तो इसमें मोर घटा को देखकर नाच रहा है। जब तक संध्या समय सुल्तान पर चढ़कर आठ से दस, इसमें भी आठ बीच में जो योजक चिन्ह है, आठ या और दस मील का चक्कर ना लगा लेते, उन्हें चैन ना आता। ये भी आपका मिश्रित वाक्य में है। खड़क सिंह उस इलाके का प्रसिद्ध डाकू था। लोग उनका नाम सुनकर कांपते थे। होते होते, देखिए कई जगह आपको ये चिन्ह मिल रहा है। सुल्तान की कीर्ति कानों तक भी पहुँची। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। वह एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुँचा और नमस्कार करके बैठ गया। खड़क सिंह, बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह, क्या हाल है? तो इसमें ये क्या है? ये है प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक है? जब हम किसी से प्रश्न करते हैं तो वहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं, ठीक है? इसमें हमने क्या क्या देख लिया? सर्वप्रथम हमने इसमें देखिए, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण। अब क्रिया तो जो प्रसन्न होते थे, जब प्रसन्न होना है जो, ये हमारा क्या है? ये क्रिया है। प्रसन्न होना क्या है? ये हमारी क्रिया है। अब हम एक चीज़ और देख लेते हैं, ये प्रसन्न होना क्रिया है। अगर हम इसे विपरीत है, प्रसन्न का क्या होता है? दुख होना, ठीक है? अगर हम इसका विपरीत देखें तो हम ये इसका प्रसन्न का विपरीत क्या होगा? दुख होना, ठीक है? ये दुख होना। अब इसमें विपरीत शब्द और कैसे? आनंद का भी शोक मनाना, दुख होना, कुछ भी है। देखिए, किसान अपने लहलाते खेत देखकर आनंद आता है, दो जगह आनंद है, तो हमने इसमें आनंद का क्या है? विपरीत हो जाएगा। अब हर चीज का देखिए, माँ का अगर हम पुल्लिंग बनाते हैं, अगर माँ का पुल्लिंग हम देखेंगे तो क्या होगा? पिता, ठीक है। अगर माँ का विपरीत भी हुआ तो पिता हो जाएगा। अगर बेटे का हमें पर्यायवाची बनाना है, बेटे का पर्यायवाची, तो क्या होगा? पुत्र और सुत, बेटे का पर्यायवाची। देखिए इसमें हमने हर चीज देख रहे हैं, विलोम शब्द देख लिया, माँ का देख लीजिए, बेटे का बेटी हो जाएगा अगर विलोम शब्द देखेंगे, ठीक है। किसान का किसानिन हो जाएगा और आनंद का विपरीत हो जाएगा दुख होना, ठीक है। इस तरह से और हमने इसमें क्या क्या, अब हम इसको एक बार आ, समझ लेते हैं कि हमने इसमें क्या क्या देख लिया है। तो हमने इसमें देखिए संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, ठीक है, क्रिया विशेषण, ठीक है, और साथ में हमने विपरीत, पर्यायवाची, विपरीत भी हो गया, पर्यायवाची भी देख लिया, और हमने इसमें से और भी देख सकते हैं, लिंग भी देखा है, ठीक है। यानी हम बहुत सारी चीज़ों के इसमें से लिंग भी देख सकते हैं। यानी हम एक छोटे से अनुच्छेद के अंदर बहुत सारी चीज़ें एक साथ बच्चों को बता सकते हैं। यानी गद्य को पढ़ाते हुए आप व्याकरण भी बच्चों को बहुत अच्छे से समझा सकते हैं।
आ, अच्छा लगा हो तो please like subscribe thank you. और ऐसे ही आप बच्चों को कक्षा में अगर पढ़ाएँगे तो बच्चों को बहुत आनंद आएगा और बच्चे इसमें इंगेज भी होंगे।